अगर आप महा डिप्रेशन में हैं, अगर आप अकेला महसूस करते हैं, अगर आप खोया खोया महसूस करते हैं, आपको रोना आता है, आपका मन परेशान रहता है, आपको किसी को खुश देखकर खुशी नहीं होती, आपका अच्छा से कूद जाने का मन करता है, आपका सुसाइड करने का मन करता है, आपको सोसाइटी समाज अच्छा नहीं लगता, आपको कुछ भी दुनिया में बेहतर नहीं लगता, तो निश्चित ही आप डिप्रेशन में हैं। अब इस डिप्रेशन से निकले कैसे? तो ये चंद्रमा आपको इस डिप्रेशन से बाहर निकालेगा और ये चंद्रमा ही हमें इस डिप्रेशन में डालता है। जैसे कि इस वक्त आप इस बॉल में देख रहे हैं, अलग अलग रंग आपको दिखाई दे रहे हैं ना इस बॉल में, ऐसे ही हमारे मन के भाव अलग अलग हो जाते हैं, अलग अलग लोगों से मिलकर, अलग अलग लोगों की बातें सुनकर और अलग अलग चीज़ें कर कर। आइए डिप्रेशन से बाहर निकलने की बातें बताएं। सबसे पहले अगर आप डिप्रेशन में हैं, आपका ब्रेकअप हो गया है, आपका दिल टूट गया है, आपका बिजनेस खराब है, आपका मन नहीं लग रहा, आपका कोई दोस्त आपको छोड़कर चला गया, रिश्तेदारी में आपको धोखा मिल गया, तमाम तरह की आपको नुकसान हो गया बिजनेस में, पैसे में, कुछ भी, तो सबसे पहले आप अपनी सबसे छोटी उंगली के अंदर, इस उंगली के अंदर सफेद रंग का अच्छी क्वालिटी का सोमवार वाले दिन एक मोती धारण करें। मोती पूजित, प्राण प्रतिष्ठित और अभिमंत्रित हो और सोमवार वाले दिन धारण करें, पूजा कराकर तो बेहतर है। जितना संभव हो सके चांदी के जेवर पहने, जैसे चांदी की चूड़ियां पहन लें, चांदी के कंगन पहन लें, पायल पहन लें, जेंट्स हैं तो चांदी की चेन पहन लें, चांदी का कड़ा पहन लें, चांदी का एक चकोर अपने पास रख लें या चांदी के चम्मच से खाना खाएं या चांदी के गिलास में पानी पिएं तो आप डिप्रेशन से बाहर निकल सकते हैं। अपना बिस्तर जिस पर आप सोते हैं उसमें चांदी की एक कील आपके बिस्तर के चारों पाँव में गाड़वा दीजिए, गाड़ दीजिए सोमवार वाले दिन। चांदी की कील आपको बहुत आसानी से किसी भी सुनारे के पास मिल जाएगी। चार कील लाइए और अपने बिस्तर पर मंडे वाले दिन आप जो है उसे लगा दीजिए। अगर आपके घर में कोई व्यक्ति डिप्रेशन में है और वो उस डिप्रेशन से बाहर नहीं निकलना चाहता तो उसे बिना बताए ये उपाय आप कर दीजिए। घर में सफेद रंग का शंख रखें और शंख में रात्रि में पानी भरें और उठकर सुबह इस पानी को अपने कमरे में छिड़कें, छिड़काव करें और इस पानी को पिएं भी। सीप के बर्तनों में खाना खाएं और सीप की ज्वेलरी पहनें। सीप के बर्तन बहुत आसानी से अमेजॉन पर या किसी भी अच्छी साइट पर आपको मिल जाएंगे और गोवा साइड में तो नॉर्मली ये बर्तन मिलते रहते हैं। इससे भी आप डिप्रेशन से बाहर निकल सकते हैं। सफ़ेद गाय की सेवा करें, उसको कुछ मीठा खिलाएं या सफ़ेद रंग के कुत्ते को दूध पिलाएं तो भी आप डिप्रेशन से बाहर निकल सकते हैं। और आप चाहें तो गाय पाल सकते हैं और सफ़ेद रंग का कुत्ता या कुतिया पाल सकते हैं, लेकिन ये संभव नहीं है। आप कुत्ता तो पाल सकते हैं लेकिन गाय पालना संभव नहीं है, तो कम से कम गाय का एक सफ़ेद गाय का चित्र निकालकर आप अपने कमरे में लगा लीजिए। माँ से चांदी या चावल गिफ्ट में लें। आप अपनी माँ से कहो, माँ मुझे चांदी की कोई चीज़ दिला दे, तो मुझे एक अंगूठी ही दिला दे। या आप शादीशुदा हैं तो अपनी माँ से कहें कि माँ आपको चांदी के आ, किसी छोटी सी कटोरी के अंदर सफ़ेद रंग के अच्छे कच्चे चावल भर कर दे। उन चावलों को अपने घर के चावल में मिक्स कर लीजिए और उन चावलों को खाना शुरू कीजिए और कम से कम पाँच सोमवार अपनी माँ से चावल लीजिए, आपको डिप्रेशन में फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा।
चांदी की भस्म खाने में मिलाकर खिलाइए, खाइए या डिप्रेशन में जो व्यक्ति है उसे खिलाइए, लेकिन डॉक्टर की सलाह लेकर, मेरी बात सुनकर नहीं, क्योंकि जो उपाय मैं आपको बता रही हूँ ये एक शास्त्रीय उपाय हैं, ये एक हमारे सिद्धांतों के, भारतीय सभ्यता संस्कृति के उपाय हैं, हमारे शास्त्रों में लिखे हैं। लेकिन खाने पीने की कोई चीज़ अब आपको हो सकता है चांदी से एलर्जी हो, हो सकता है कि आपको माइग्रेन हो, हो सकता है आपको शुगर हो, बीपी हो, कुछ भी हो, तो भाई खाने की कोई भी चीज़ आप डॉक्टर से ज़रूर पूछें। अगर ना खा सके तो चांदी की भस्म का तिलक अपने माथे पर ज़रूर करें। चंद्रमा के दर्शन करना, पूर्णमासी के व्रत रखना, पूर्णमासी वाले दिन छत पर सोना बहुत उत्तम रहेगा। खास काम पर जाने से पहले एक मटके के अंदर, मिट्टी का मटका हो, उसमें दूध भरकर अगर ब्राह्मण को आप दान कर कर जाएं तो आपका डिप्रेशन आपके किसी भी काम को रुकने नहीं देगा। जैसे आप इंटरव्यू नहीं दे पा रहे हैं, या आप बड़ी जल्दी घबरा जाते हैं, या आपको बहुत जल्दी सांस फूलने लग जाता है, या लड़का आपको देखने तो आता है लेकिन पसंद नहीं करता, तो ये उपाय कर कर जाएं। शिव की आराधना, पूजा, रुद्राभिषेक करवाना बहुत खूबसूरत रहेगा, क्योंकि उनके मस्तक पर ही चंद्रमा विराजमान है। तो चंद्रमा के देवता की जितनी आप पूजा करेंगे शिव की, उतना फलदायक है। गंगा जल बेल पत्र से अपने घर में छिड़काव कीजिए और गंगा जल पीजिए, गंगा जल से नहाइए, गंगा जल शिवलिंग पर चढ़ाइए, तो भी आपको बहुत हद तक डिप्रेशन से बाहर आने में हेल्प मिलेगी। ये सारे एक उपाय हैं जो मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन दुनिया का सबसे महा उपाय पता है आपको क्या है? दुनिया का सबसे महा उपाय है कि डिप्रेशन से आप बाहर तभी आते हैं जब आप डिप्रेशन से बाहर आना चाहते हैं। तो सबसे पहले हेल्प योरसेल्फ, आप खुद की मदद कीजिए डिप्रेशन से बाहर आने के लिए। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, ज़िंदगी बहुत छोटी है, ज़िंदगी सच अ ब्यूटीफुल, और अगर इसे आप खूबसूरत बनाना चाहते हैं, अच्छा बनाना चाहते हैं, तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, try to be happy, try to be calm, try to be a positive, और लोगों से जिनके पास आपको बैठकर खुशी मिलती है। ज़िंदगी बहुत छोटी है।